May I come in, sir?
Yes, come in.
Good morning sir. Good morning sir.
Good morning.
Good morning sir.
बैठ जाएं।
Thank you sir.
आप फुल्ली वैक्सीनेटेड हैं?
Yes sir.
कोई कोविड के कोई सिम्टम्स तो नहीं है ना?
No sir.
तो मास्क रिमूव कर सकते हैं।
जी
Aakash, एक संक्षिप्त परिचय दें अपना।
जी सर। अ, मैं सर अ, मैंने अपना graduation sir electronics and communication engineering 2018 में A I A C T R Delhi से की है सर। और हाल ही में सर मेरा selection U P S C C A P F में रिज़र्व लिस्ट से हुआ है सर। बी एस एफ मिलने की संभावना ज़्यादा है सर। और मेरी हॉबी प्लेइंग बास्केटबॉल।
कब तक अलॉटमेंट होगा आप लोगों को?
सर जनरल लिस्ट का अलॉटमेंट हो गया सर, रिज़र्व लिस्ट का एक दो महीने में आ जाएगा।
एक दो महीने बाद। गुड। Aakash, ये बताइए कि आपने इंजीनियरिंग की है और आपने विषय चुना है पीएसआईआर।
जी सर। जी सर।
क्या इंजीनियरिंग में आप अच्छे नहीं थे या पीएसआईआर में आपको लगता है बहुत अच्छे हैं?
जी sir. Sir electronics and communication engineering मेरा ब्रांच था सर, वो एज अ सब्जेक्ट अवेलेबल नहीं है as an option in sir.
कोई अलाइड सब्जेक्ट लिए रहते, साइंस सब्जेक्ट, पीएसआईआर ही क्यों चुना है आपने?
जी सर। सर पीएसआईआर में सर इंटरेस्ट था मेरा सर, जो पढ़ने के क्रम में जो मेरा इंटरेस्ट जो है वो डेवलप हुआ सर पीएसआईआर में। और मेरी माता जी भी सर पॉलिटिकल साइंस बैकग्राउंड से है सर। तो
ओके। Aakash, ये बताइए, आप बिहार प्रशासनिक सेवा में जाना चाहते हैं, एक प्रशासक के क्या गुण होने चाहिए?
सर प्रशासक को कई सारे गुणों से भरपूर होना चाहिए, जिसमें सबसे कुछ महत्वपूर्ण गुण है सर कि डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़ होनी चाहिए, प्रॉपर टाइम पे सही डिसीजन ले सकें सर, एम्पैथी होनी चाहिए सर, लीडरशिप स्किल्स होनी चाहिए, इंटेग्रिटी होनी चाहिए सर। ये कुछ क्वालिटीज़ हैं सर।
ये बताएं आप कि प्रशासक के ये गुण होने चाहिए, बहुत अच्छी बात है, पर प्रशासक जब प्रशासक बन के क्षेत्र में जाता है तो किन समस्याओं का वो को फेस करता है, वो किन समस्याओं से जूझता है वो?
जी सर, एक प्रशासक सर पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन और फॉर्मेशन में रहते हैं सर, और दिक्कतें इसी फेज़ में आती है सर कि जिस जो पॉलिसीज़ होती हैं गवर्नमेंट की वो प्रॉपर तरह से सर नहीं डिसबर्स हो पाती है सर लोगों में, तो वहाँ पे सर कुछ दिक्कतें का सामना करना पड़ता है। पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी कहीं ना कहीं सर पाया जाता है और करप्शन भी सर कुछ फेजेस में रहता है। तो ये तीन मेजर दिक्कतें।
मेजर इश्यूज हैं। तो आपने कुछ सोचा है कि अगर आपका चयन हो जाता है तो इन, इन इश्यूज़ को कैसे आप एड्रेस करेंगे?
जी सर। सर जो भी मेरा कार्य क्षेत्र होगा उसमें मैं कोशिश करूँगा कि ये जितने भी इश्यूज़ हैं उसको प्रॉपरली हैंडल करें और आ, मेरे साथी जो रहेंगे सर उनको भी मैं आ, कोशिश करूँगा कि प्रभावित कर सकूँ और जितना ज़्यादा से ज़्यादा सर आ, मैं सर आ, सेवा कर पाऊँ लोगों की सर, वो मेरी इच्छा रहेगी।
आपने कंप्यूटर साइंस से आपने किया है, इलेक्ट्रिकल एंड कंप्यूटर से किया है आपने। अब ये बताएं कि करप्शन की बात आपने कही, इसको दूर करने के लिए ये क्या इस पर किया जा सकता है जो आपको लगे कि ये ज़्यादा ही पारदर्शी हो पाए, ज़्यादा ही ट्रांसपेरेंट सिस्टम हो पाए, ह्यूमन इंटरफेरेंस कम हो, क्या इसमें आप कर सकते हैं डिजिटल इंडिया के तहत?
सर डिजिटल इंडिया के तहत सर।
कि के तहत?
जी सर। सर सबसे ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी तो सर डिजिटलाइजेशन करें हम अपने रिकॉर्ड्स का और अकाउंटेबिलिटी बढ़ा सकते हैं सर। जैसे जो केबिन्स हैं, जो ऑफिसेस हैं, उसमें सीसीटीवी लगा करके सर अकाउंटेबिलिटी बढ़ा सकते हैं सर। और
लैंड रिकॉर्ड्स में अमूमन देखा गया है कि एक ही लैंड, प्लॉट ऑफ लैंड पर तीन चार लोग दावा दावेदार हो जाते हैं। तो आपने इंजीनियरिंग भी किया हुआ है, तो इस समस्या को दूर करने के लिए कोई विधि आपके जहन में है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं?
जी सर। सर हाल में ही सर बिहार गवर्नमेंट की एक पॉलिसी आई है सर, जिसमें सर डिजिटाइजेशन किया जा रहा है लैंड रिकॉर्ड्स का सर। तो हिस्टोरिकली आप देखा जा रहा है कि किसका सर उस पर सर राइट था लैंड का, और वो डिजिटाइज हो जाए एक बार तो सर क्लेमेंट क्लेमेंट्स जो होंगे वो काफ़ी आसानी से सर सॉल्व हो सकता है अगर डिस्प्यूट कोई है सर। और सर इसी अगर जितना ज़्यादा लैंड रिकॉर्ड्स है उसकी proper monitoring sir through drones and surveys GIS का यूज़ करके हो तो सर बेहतर तरीके से हम सर लैंड मैनेजमेंट कर सकते।
बहुत बहुत धन्यवाद Aakash.
धन्यवाद।
Aakash, अभी बता सकते हैं कि बिहार के विधानसभा में कितनी महिला सदस्य हैं?
जी सर ये संख्या मुझे नहीं ज्ञात है सर।
लगभग मैं भी याद अंदाजा नहीं।
सर अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव.
अच्छा, और क्या आपने कभी ये ध्यान दिया था कि जो प्रथम विधानसभा का गठन हुआ था उन्नीस सौ बावन के चुनाव के बाद, उसमें महिला सदस्य कितनी थी?
जी सर संख्या मैं अभी नहीं सर, मैं देख लूँगा जाके।
अच्छा, अभी जो पांचवा राष्ट्रीय पारिवारिक स्वास्थ्य जो सर्वेक्षण हुआ है उसमें लिंग अनुपात कितना बताया गया है बिहार का?
बिहार का सर, सर इंडिया का वन थाउजेंड ट्वेंटी बताया गया सर, बिहार का सर नहीं नहीं याद आ रहा है सर अभी।
इंडिया का ये वन थाउजेंड ट्वेंटी जो हुआ है हाल के वर्षों में, इसके बढ़ने का क्या कारण है?
जी जी सर, प्रमुख कारण सर जो एन एफ एच एस डेटा ने कोट किया है सर, तो increase use of contraceptive sir, और increase in education in women, और सर फैमिली प्लानिंग, ये तीन प्रमुख कारण सर बताए गए हैं।
इसका आयु प्रत्याशा से कोई संबंध है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी से?
जी सर। सर अगर सर सर सेक्स रेशियो का लाइफ एक्सपेक्टेंसी।
आ, हाँ जी।
जी सर, ये देखा जा रहा है कि सर मूलतः सर फीमेल का लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा होता है सर, तो अगर सेक्स रेशियो बढ़ेगा सर तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़नी चाहिए सर।
आ, ऐसा होगा या लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ने से सेक्स रेशियो बढ़ेगा? सेक्स रेशियो बढ़ने का मतलब महिलाओं की संख्या समाज में बढ़ रही है,
जी सर। जी सर।
तो कार्यकारण संबंध किस दिशा में है? आयु प्रत्याशा बढ़ने से महिलाओं की संख्या बढ़ेगी कि महिलाओं की संख्या बढ़ने से आयु प्रत्याशा बढ़ेगी?
Sir sir historically sir female की लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा ही रही है सर मेल से। और
कब कब से ज़्यादा रही है?
सर जब से
आप भूगोल के विद्यार्थी हैं, मानव भूगोल पर ध्यान दिया होगा, पॉलिटिकल साइंस में भी इस विषय को पढ़ा जाता है।
जी सर। जी सर। जी सर।
तो जो सेंसस आज़ादी के बाद हुए हैं, किस सेंसस के बाद महिलाओं की जीवन प्रत्याशा पुरुषों से आगे चली गई?
सर ये एग्जैक्ट श्योर नहीं है सर, मैं देख लूँगा जाके।
क्योंकि वो टर्निंग टर्निंग पॉइंट है डेमोग्राफिक फीचर का।
जी सर।
कोई दशक याद हो, अस्सी के दशक में, सत्तर के दशक में, नब्बे के दशक में? हिस्टोरिकली आप कह रहे हैं, इसका मतलब कि आप मानते आ रहे हैं कि शुरू से आयु प्रत्याशा लंबी रही है।
जी सर। सर मैं देख लूँगा जाके, अभी मैं श्योर नहीं हूँ।
अच्छा ठीक है। आपने अपने ड्राफ्ट में लिखा है कि आपका जन्म तो मुजफ्फरपुर में हुआ, लेकिन आप मूलतः पूर्वी चंपारण के रहने वाले हैं।
जी सर। जी
आप पूर्वी चंपारण में किन फसलों की मुख्य मुख्यतः खेती की जाती है?
जी सर। सर मुख्यतः सर शुगर केन का सर वहाँ पे होता है।
गन्ने की होती है।
जी सर।
क्यों, मिट्टी की बनावट कैसी है वहाँ?
सर एलुवियल सॉइल है सर, और सर रेनफॉल भी सर जो बिहार है उससे थोड़ा ज़्यादा है सर, एवरेज बिहार के रेनफॉल से थोड़ा ज़्यादा रेनफॉल है सर ईस्ट चंपारण। और सर ये दो कारण है सर। सॉइल का मैं उतना श्योर नहीं हूँ कि क्या कंडीशंस हैं सर शुगर की।
ठीक है। कौन कौन से उद्योग हैं पूर्वी चंपारण में या उसके आसपास पश्चिमी चंपारण या अन्य जिलों में?
जी सर। सर पहले सर पूर्वी चंपारण में शीप बटन सर इंडस्ट्री थी जो हाल ही में मतलब कुछ सालों पहले बंद हो गई सर। और सर अभी बिहार इन्वेस्टर समिट हुआ है सर, उसमें वेस्ट चंपारण में मेगा टेक्सटाइल पार्क प्रपोज किया जा रहा है सर, उससे काफ़ी एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा सर। और सर शुगर मिल्स हैं सर वेस्ट चंपारण में सर, सर शुगर क्रशिंग के लिए। जी सर।
पूर्वी चंपारण के जो आजू बाजू में सीमावर्ती ज़िले हैं उनका नाम बताइए।
सर जो नेपाल को लगते हैं सर।
नहीं, जो बिहार, हाँ नेपाल भी बता सकते हैं, लेकिन चारों तरफ बताइए। उत्तर में क्या है, दक्षिण में क्या है, पूरब में क्या है, पश्चिम में क्या है?
जी सर। पूर्वी चंपारण के सर वेस्ट साइड में है वेस्ट चंपारण सर, और उसके ईस्ट साइड में है सीतामढ़ी सर, और सर साउथ में मुजफ्फरपुर है सर, और सर शिवहर भी टच करता है।
साउथ में शिवहर है
जी सर, साउथ ईस्ट
और उत्तर में
और नॉर्थ में सर नेपाल है सर।
नेपाल और पूर्वी चंपारण के बीच की जो सीमा रेखा है उसकी लंबाई कितनी है?
लंबाई में श्योर नहीं है सर, मैं देख लूँगा जाकर।
कौन कौन सी नदियाँ पूर्वी चंपारण से बहती हैं?
सर पूर्वी चंपारण से सर गंडक बहती है सर।
गंडक का उद्गम क्या है?
सर मैं श्योर नहीं हूँ, पर त्रिवेणी कैनाल है शायद सर।
अच्छा, आपको संविधान की प्रस्तावना याद है?
प्रियम्बल सर।
हम्म,
जी सर, मैं कोशिश करूँगा सर।
बोलिए।
जी sir. Sir, we the people of India have solemnly resolved to constitute India into sovereign socialist secular democratic republic and to give ourselves uh, uh, and to constitute India into uh, sir, liberty of faith, uh, worship, belief and equality of status and opportunity.
ठीक है, ये लिबर्टी ऑफ फेथ और लिबर्टी ऑफ बिलीफ, इसमें क्या फ़र्क है?
जी सर। सर फेथ जो है वो सर उसका ज़्यादा संबंध सर रिलीजन से होगा सर, और बिलीफ जो है वो आ, किसी भी नॉर्मल सर्कमस्टांसेस या रिलीजियस सर्कमस्टांसेस में हो सकता है हमारे।
क्यों हम तो कहते हैं कि I have faith in you, मुझे आप पे भरोसा है, इसका तो धर्म से कोई लेना देना है नहीं।
ji sir. जी सर। जी सर, काफ़ी सर ज़्यादा डिफरेंस नहीं है सर, माइन्यूट है काफ़ी सर। तो
अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में फेथ की लिबर्टी आश्वस्त हुई है और किस आर्टिकल में बिलीफ की हुई है? प्रस्तावना में है तो कहीं ना कहीं संविधान के जो प्रावधान है उसमें होंगे, शायद मूल अधिकार खंड में होगा, भाग तीन में होगा।
जी सर, जी सर। सर मैं श्योर नहीं हूँ सर, मैं चेक कर
ठीक है Aakash, धन्यवाद।
Aakash, त्रिपुरा के नए सीएम कौन बने हैं?
श्री मानिक साहा सर।
अच्छा, तो चीफ मिनिस्टर का जो अपॉइंटमेंट है वो किस आर्टिकल के अंतर्गत होता है?
सर मैं श्योर नहीं हूँ पर 168।
168, वेरी गुड।
जी सर।
ठीक है, तो त्रिपुरा के सीएम, सीएम का कुछ बैकग्राउंड आपको पता है? चूँकि मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ चूँकि आपकी अभिरुचियाँ भी प्लेइंग बास्केटबॉल है
जी सर।
और मैं उनका बैकग्राउंड जोड़ना चाह रहा था आपके बैकग्राउंड से।
जी सर, जी सर। जी सर। सर वो स्पोर्ट्स बैकग्राउंड से रहे हैं सर, और एनसीसी
किस स्पोर्ट्स से रहे हैं?
सर स्पोर्ट्स मैं ज़्यादा रिसर्च नहीं कर पाया हूँ, पर पेपर में लिखा है कि वो स्पोर्ट्स बैकग्राउंड से रहे हैं सर, एनसीसी के पार्ट रहे हैं सर, और सर वो थोड़ा इंडस्ट्रियल सेक्टर से रिलेटेड हैं सर, और वो स्टेट चीफ थे सर बीजेपी के सर। जी सर।
और डॉक्टर भी रहे हैं?
जी सर, जी सर, डॉक्टर।
वेरी गुड। ठीक है, मनी बिल और फाइनेंस बिल में क्या डिफरेंस है?
जी सर।
सर मनी बिल है जो आर्टिकल 110 में सर डील होता है मनी बिल से सर, और उसमें सर स्पीकर किसी बिल को मनी बिल डिक्लेयर कर सकते हैं और वो सर लोकसभा में ही सर इनिशिएट होता है सर, और राज्यसभा सर विद इन 14 डेज़ अगर कोई अमेंडमेंट सर उसको करना चाहे तो कर सकता है प्रस्तावित, लेकिन वो लोकसभा की सर पे होता है कि अगर वो उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं विथ अमेंडमेंट और विदाउट अमेंडमेंट सर। जी सर। और ये ये जो फाइनेंस बिल होता है सर वो सर किसी भी सर सदन में सर इनिशिएट हो सकता है सर। और
फाइनेंस बिल के दो कैटेगरीज हैं, कैटेगरीज वन, कैटेगरीज टू, तो दोनों में क्या डिफरेंस है?
जी सर, जी सर। सर एग्जैक्ट डिफरेंस मैं नहीं करूँ
किस आर्टिकल में है ये फाइनेंस बिल?
सर। आर्टिकल 113 है पर मैं श्योर नहीं हूँ सर।
थर्टीन।
13 है शायद सर, श्योर नहीं हूँ सर।
खैर, मुझे ये बता सकते हैं कि बिहार में कितने स्मार्ट सिटीज हैं?
जी सर। सर बिहार शरीफ, पटना, मुजफ्फरपुर और एक और है सर, भागलपुर है शायद, मैं चौथे का श्योर नहीं हूँ सर।
तो स्मार्ट सिटीज़ के लिए आ, क्या बेसिक्स, आ, क्या क्राइटेरिया होता है और वहाँ पे किस तरह का डेवलपमेंट हो रहा है अभी?
जी सर। सर स्मार्ट सिटीज़ में सर फंडिंग दी जा रही है सरकार की तरफ से और उसको मॉडल सिटीज़ के रूप में डेवलप किया जा रहा है, जो सर उसके अराउंड के सर सिटीज़ हैं वो भी इस मॉडल पर डेवलप कर सके सर। और सर आईसीटी का यूज़ हो रहा है सर।
जैसे मुजफ्फरपुर आपका बर्थ प्लेस भी है, तो अगर मुजफ्फरपुर का हम उदाहरण ले लें तो मुजफ्फरपुर में क्या क्या नया डेवलपमेंट आप देख रहे हैं स्मार्ट सिटीज प्रोजेक्ट के अंतर्गत?
जी सर, जी। जी sir. Sir solid waste management में सर मुजफ्फरपुर ने काफ़ी सर अहम भूमिका निभाई है सर, और वो नेशन वाइड सर एक एग्जांपल सेट किया सर मुजफ्फरपुर ने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में सर। और सर रोड्स का एक्सपेंशन हो रहा है सर, और सीसीटीवीज़ का इंस्टॉलेशन हो रहा है जो मैं देख पा रहा हूँ सर। और सर पार्क्स डेवलप हो रहे हैं सर, और ये ये कुछ डेवलपमेंट जो मैं सर नोट कर पा रहा हूँ। जी सर।
अच्छा, ये बताएं कि आप चंपारण से हैं, तो चंपारण को क्यों स्वतंत्रता संग्राम में एक टर्निंग पॉइंट माना जाता है?
जी सर। जी सर, वो महात्मा गांधी जी ने सर सत्याग्रह की सर फर्स्ट एक्सपेरिमेंट चंपारण से किया था सर, और इंडिगो कल्टीवेटर्स के अगेंस्ट किया गया था। तो चंपारण को सर सर गांधी जी का नॉन वायलेंट मूवमेंट और सत्याग्रह का सर स्टार्टिंग पॉइंट माना जाता है। तो वो सर टर्निंग पॉइंट जो हमें हम हमारे इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल को आगे दिशा दिखाया है।
अच्छा, आपका पॉलिटिकल साइंस भी है, तो अरविंदो के निष्क्रिय प्रतिरोध और महात्मा गांधी के सत्याग्रह में बेसिक डिफरेंस क्या है?
निष्क्रिय प्रतिरोध।
Passive resistance
जी sir. Sir
of Aurobindo Ghosh and Satyagraha of Mahatma Gandhi.
जी सर। सर सत्याग्रह महात्मा गांधी जी के सत्याग्रह में कहा जाता है सर कि ट्रूथ ट्रुथ को आप अडहियर कीजिए और नॉन वायलेंस का यूज़ कीजिए सर। और सामने वाला सर आपके अपना सर सामने वाला जो है वो एक टाइम पे एक्सेप्ट करेगा सर कि वायलेंट मीन्स को वो खुद ही छोड़ेगा और आपके जो भी डिमांड्स है उसको नॉन वायलेंट तरह से एक्सेप्ट करेगा। जबकि अरबिंदो का पैसिव रेजिस्टेंस है सर वो कहीं ना कहीं सर रिवॉल्यूशनरी मेथड में आता है जो सर नॉन वायलेंट नहीं है सर और वो रिवॉल्यूशनरी ओवरथ्रो की बात करता है सर।
ठीक है सर।
Aakash, तो सेंसस की प्रक्रिया चल रही है, कई राज्यों ने मांग किया है इंक्लूडिंग बिहार राज्य ने, कि कास्ट बेस्ड सेंसस करवाया जाए।
जी सर।
भारत सरकार अभी फ़िलहाल इस पक्ष में नहीं है। तो हमें ये बताएं कि कास्ट बेस्ड सेंसस करवाने के पीछे क्या उद्देश्य है सर, राज्य सरकारों का?
जी सर। सर आज बिहार में ही सर आज ऑल पार्टी मीट है सर सेंसस के लिए सर। तो सर जो बिहार और उस तरह के सर कुछ राज्य जो हैं वो सेंसस की डिमांड इसलिए कर रहे हैं कि कुछ कास्ट हैं जो सर डेवलपमेंटल प्रोसेस में पीछे हट गए हैं, उनका प्रॉपर तरह से उनको मार्किंग किया जाए और फिर उनको सर उनकी सर डेवलपमेंट की जाए सर। क्योंकि सर इतने सालों में सर जो है वो तरक्की उस मापदंड पे नहीं हो पाई है सर, तो उनको मार्क करके उनका डेवलपमेंट करने का सर मेन उद्देश्य है।
कभी कास्ट सेंसस किया गया है भारत में? और श्योर नहीं है।
सर मैं श्योर नहीं हूँ।
तो कास्ट सेंसस भारत सरकार क्यों नहीं करवाना चाह रही है, इसके पीछे क्या मंशा है?
जी sir. Sir India sir multi ethnic society है सर और इसमें कई सारे कास्ट हैं और सब कास्ट तो सर लाखों में चले जाते हैं सर, तो इस कारण से काफ़ी डिफ़िकल्ट एक्सरसाइज होगा सर। दूसरी बात सर कि जो अर्बन पॉपुलेशन है सर वो शाई अवे करता है अपने कास्ट को दिखाने में सर, तो वो एक्सरसाइज कहीं ना कहीं सर वो फ्यूटाइल हो सकता है अगर रॉन्ग डेटा दे दें सर। और तीसरा जो बात है सर वो है कि इसका सर पॉलिटिकल मिसयूज़ भी हो सकता है सर।
आपका मंतव्य क्या है, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
जी सर, अगर मैं जितना मुझे सर लिमिटेड नॉलेज है सर उसमें नहीं होना चाहिए सर कास्ट सेंसस, क्योंकि कई सारे।
चलिए, सो मंतव्य समझ लिया। अंतिम प्रश्न आपसे, जीआई टैग से आप क्या समझते हैं?
जी सर। सर जीआई टैग दस सालों के लिए दिया जाता है सर और उसमें सर जो भी प्रोडक्ट होता है उसका कोई अगर मुजफ्फरपुर की लीची है सर उसको जीआई टैग मिला है सर, तो कोई भी और शाही लीची नाम से अपना लीची नहीं सेल कर सकता है सर उस रीजन में। वो सर वो जो प्रोडक्ट होता है उसका एक्सपोर्ट प्रमोशन और उसका क्वालिटी प्रिजर्वेशन के लिए सर किया जाता
गुड। जीआई टैग लीची के अलावा और किसी कमोडिटी को दिया गया है बिहार में?
जी सर, सिलाव खाजा सर, कतरनी राइस, मगही पान।
बहुत बहुत धन्यवाद Aakash, आपका इंटरव्यू समाप्त होता है, आप जा सकते हैं।
जी सर, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
बैठिए Aakash.
मॉर्निंग
कैसा अनुभव था Aakash?
सर, कोशिश किया मैंने सर कि अच्छा कर पाऊँ सर।
हम्म, नहीं, आपने अच्छा किया है, काफ़ी अच्छा किया है। कब है इंटरव्यू आपका?
सर ट्वेंटी सेवेंथ मई को है सर।
सत्ताईस को है आपका। नहीं, आपका इंटरव्यू शानदार रहा है, काफ़ी अच्छा रहा है इंटरव्यू आपका। तो आप बड़े जिसे कहते हैं ना ईमानदार व्यक्ति, आप you are an honest person, no doubt about it, honesty of purpose is there in you and your communication skill is also good.
जी सर।
आपको वार्तालाप का जो तरीका है वो भी बहुत ही अच्छा है आपका, पॉजिटिव लुक है आपका, यूथफुल लुक है, स्माइलिंग लुक है।
जी सर। जी सर।
ये बहुत अच्छी क्वालिटीज़ हैं एक सिविल सर्वेंट के लिए। फर्मनेस भी बाय एंड लार्ज आपके ओपिनियंस में था, तो फर्मनेस होना चाहिए।
जी सर। जी सर।
कभी गेस वर्क ना कीजिएगा, वो गलती नहीं आता है प्रश्न तो बोल दीजिए मुझे नहीं आता है, और आपको लगता है थोड़ी जानकारी है तो परमिशन लेके मेंबर का तब आप गेस करेंगे, वैसे आप गेस ना करें, ठीक है ना।
जी सर। जी सर।
तो पूरा इंटरव्यू जो आधे घंटे का हुआ उसमें काफ़ी अच्छा रहा आपका। आप चूँकि हैं ईस्ट चंपारण मुजफ्फरपुर दोनों का मिक्स है, तो आप मान के चलिए कि आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको पूछा ही जाएगा गांधी जी से रिलेटेड, चंपारण सत्याग्रह से रिलेटेड।
जी सर। जी सर।
थोड़ा चंपारण सत्याग्रह को और डिटेल्स में पढ़ लें कि इंडिगो वर्कर्स का क्या प्लाइट था, कैसे एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम था, और गांधी जी साउथ अफ्रीका के बाद सिर्फ वहीं क्यों गए, और वहाँ के कौन से बिहारी लीडर्स थे जिन लोगों ने उनको सपोर्ट किया ये में, ठीक है ना।
जी सर।
मुजफ्फरपुर के बारे में आपकी जानकारी मोटा मोटी आप अच्छी है, इसलिए इसमें कोई ख़ास बात नहीं है।
जी सर।
मेन है कि आप हैं पी एस I R के स्टूडेंट, तो पी एस I R के स्टूडेंट के तहत आपको जैसे सी एम चीफ मिनिस्टर का अपॉइंटमेंट के लिए जो आर्टिकल कहा गया वो आपने गलत बताया, तो अगर आपको आपने एक सौ अड़सठ बताया जबकि एक सौ चौंसठ में होता है, हाँ, तो कंफ्यूज जहाँ भी रहे हैं वहाँ तो आप कह देंगे सर मैं पर या तो बोल दें मुझे मुझे नहीं आता है सर, मैंने पढ़ा है बट अभी या, याद नहीं आ रहा है, और याद अगर लगे कि शायद ये है तो आप परमिशन ले लें, सर मैं कंफ्यूज हूँ, मुझे लगता है एक सौ अड़सठ है, तब फिर आपकी बात सही हो जाती है, नहीं साहब एक सौ अड़सठ नहीं एक सौ चौंसठ है।
जी सर। जी सर, मैं कंफ्यूज था इन दोनों।
लेकिन स्ट्रेट जवाब ना दे कि नहीं साहब ये लगता है कि ये गल, गलत बोल रहा है ये लड़का। उसी तरह से फाइनेंशियल बिल जो है आपका, आपने कहा 113, वो 117 में होता है, ठीक है ना। तो इस तरह की गलतियाँ, फैक्चुअल जो है गलतियाँ, उसको बिल्कुल ना करें आप। जो भी है आप उसका सही ये आता हो तो बताएं, ना आता हो तो ना बताएं। दूसरा, चूँकि आपका रहा है इंजीनियरिंग बैकग्राउंड रहा है, वो भी आप इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में किया है, तो वहाँ का बिहार में, आज के बिहार में इस क्षेत्र में क्या कार्य हो रहे हैं, क्या नहीं हो रहे हैं, इसकी जानकारी आप ले लीजिए। आप क्या इसको पर्सनल लेवल पे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इसकी जानकारी आप ले लीजिए। और जनरली जो आपको हो रहा है, आपको डिजिटल इंडिया के तहत जो जो स्कीम्स चल रहे होंगे बिहार में, एक उसकी जानकारी ले लीजिए।
जी सर।
तो ये जो प्रश्न जो आपसे रिलेटेड हैं, वो ये यही प्रश्न हमें समझ में आ रहा है जिससे कि पूछा जाएगा। इसके अलावा तो देश में क्या हो रहा है, बहुत सारी विदेशों की जो समस्याएं हैं, आप अवगत होंगे ही, उसको ब्रशअप कर लें आप, तो आपका बहुत ही अच्छा रहेगा।
जी सर।
You are a wonderful candidate for the civil services. मतलब आपको बिहार प्रशासनिक सेवा में चयन होना चाहिए, ऐसा हमारा विश्वास है।
जी सर।
बस आप ईमानदारी से बात कीजिएगा, पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज, कभी आर्गूमेंट मत कीजिएगा बोर्ड मेंबर से, और कभी भी गेस वर्क नहीं कीजिएगा।
जी सर। जी सर।
आपको अगर क्वेश्चन ना भी आता हो, पांच क्वेश्चन भी ना आता हो, तो ईमानदारी से बोल दीजिए हमें नहीं आता है सर, बशर्ते कि गलत क्वेश्चन आप इस ये में कि अब मैंने इसका इसका भी नहीं जवाब दिया, मैंने इसका नहीं दिया, अब मैं इसका जवाब ज़रूर दे दूंगा, वैसे वैसा नहीं कीजिएगा।
जी सर।
है ना, इंटीग्रिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आपका अपना अपना integrity, personal integrity, intellectual integrity, ये बहुत ज़रूरी है किसी भी सिविल सर्वेंट के लिए।
जी सर।
अदरवाइज़ आप में सारे गुण हैं। Wish you all the best. अगर आपको कुछ पूछना हो प्रश्न तो आप पूछिए।
No sir.
Thank you, all the best, all the best.
Thank you sir. Thank you sir.